Hi friends, welcome to my YouTube channel DigitalCoTech में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। ये वीडियो मेरे HTML for beginner tutorial का है दोस्तों। जैसे कि मैंने प्लेलिस्ट में बनाया हुआ है, आप लोग जाके मेरे प्लेलिस्ट पे आप जाके ये सारे वीडियोस को देख सकते हो। तो इस वीडियो में मैं दोस्तों आप लोग को सिखाने वाला हूँ कि फॉर्मेटिंग कैसे करते हैं दोस्तों। जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि HTML tutorial for beginner ये प्लेलिस्ट की वीडियोज़ हैं दोस्तों। तो ये वीडियो मेरा सिक्स वीडियो है जिसके अंदर मैं आप लोग को सिखाऊंगा कि टेक्स्ट फॉर्मेटिंग कैसे करते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिए। चलिए दोस्तों बिना कुछ देरी के स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं बिना कुछ देरी के, जैसे कि आप लोग को हर बार मैंने बताते हूँ कि राइट क्लिक कीजिए अपने फाइल के अंदर और शो मोर ऑप्शन पे जाकर ओपन विद कोड कीजिए दोस्तों। आप जैसे ही यहाँ पे अपना ओपन विद कोड करोगे तो आपका वर्चुअल स्टूडियो कोड ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे चल के फटाक से कोड करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हम लोग टेक्स्ट फॉर्मेटिंग की बात करते हैं दोस्तों। तो हम लोग चल लेते हैं, जैसे कि मैंने हर वीडियो में बताया है कि मैं डब्ल्यू थ्री को रेफर करने वाला हूँ, तो इस वीडियो में भी मैं डब्ल्यू थ्री को रेफर करते हैं और देख लेते हैं टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के बारे में दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के बारे में पढ़ लेते हैं। तो चलिए दोस्तों टेक्स्ट फॉर्मेटिंग क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली देखो दोस्तों, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग वो होता है जैसे कि आप कोई पैराग्राफ लिख रहे हो दोस्तों और फिर उसके अंदर आप लोगों को कुछ चेंजेस करना हो, जैसे कोई चीज़ बोल्ड करना हो या इटैलिक करना हो। बहुत सारी हमारे पास यहाँ पे Bold text है, Important text, Italic text, उसके बाद यहाँ पे marked text, smaller text, delete text, install, subscribe text. और मैं आप लोग को यहाँ पे super subscribe and sub subscribe का भी मतलब बताता हूँ दोस्तों। तो हम लोग यहाँ पे सारी चीज़ों को एक एक करके यूज़ करेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मैं फटाक से वी एस कोड के अंदर एक बॉयलर प्लेट बना लेता हूँ। मैं आप लोग को वैसे मैंने बताया कि बॉयलर प्लेट कैसे बनाते हैं, तो आप लोग अगर नहीं पता होगा तो जाइए मेरे प्ले लिस्ट को देख लीजिए, आपको सारे वीडियोस मेरे उसमें देख लोगे तो आप लोग को पता चल जाएगा, मैंने स्टार्टिंग वीडियोस में ही बता के रखा हुआ है। तो चलिए दोस्तों दोस्तों जैसे कि मैं यहाँ पे एक वन एच वन टैग ले लेता हूँ और नहीं दोस्तों मैं एच वन नहीं लूँगा, एक पैराग्राफ ले लेता हूँ और पैराग्राफ के अंदर मैं एक लोरम लिख लेता हूँ दोस्तों। जैसे कि मैंने बताया था कि लोरम लिखने से क्या होता है कि हम लोग को मन चाहा टेक्स्ट मिल जाता है, जितना चाहो आप उतना ले सकते हो। तो मैं यहाँ पे फोर्टी टेक्स्ट लेता हूँ दोस्तों और कंट्रोल जेड दबाओगे तो आपके ये सारे जो टेक्स्ट हैं एक फॉर्मेटिंग में आ जाएंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों ये सारी चीज़ें आ गई हैं, हम लोग इसको सेव करते हैं और राइट क्लिक करके ओपन विद लाइव सर्वर पे चले जाते हैं दोस्तों। जैसे कि हम लोग देख सकते हैं कि ये हमारा रन हो गया है दोस्तों। आप लोग को यहाँ पे दिख रहा होगा, हाँ दोस्तों नहीं दिख रहा होगा तो मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, आप लोग को दिखेगा। अभी आपको दिख रहा होगा दोस्तों, टेक्स्ट दिख रहा होगा दोस्तों। चलिए दोस्तों अभी हम लोग इसके अंदर अभी हम लोग क्या क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग Bold text को बोल्ड करते हैं। तो चलिए दोस्तों फॉर्मेटिंग के ये सारे टेक्स्ट फॉर्मेटिंग है तो हम लोग कैसे यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ मैं। मान लीजिए मुझे ये डॉलर को बोल्ड करना हो तो यहाँ पे बी लिखिए, सीधी सी बात है दोस्तों, यहाँ पे बी लिखिए और इसको इंटर कर दीजिए। अब ये जो डॉलर है, ये डॉलर को कॉपी करके कट कर देता हूँ, या कट कर दो या उसके आजू बाजू में लगा दो दोस्तों, जहाँ चाहो वहाँ लगा सकते हो आप। तो मैंने यहाँ पे सेव कर दिया बोल्ड के अंदर। अब हम लोग चलते हैं डॉलर को देखते हैं दोस्तों। यस, आप लोग देख सकते हो दोस्तों कि मैंने यहाँ पे जो डॉलर लिखा था, ये देखो डॉलर दिख रहा है आप लोग को दोस्तों, ये क्या हो गया है, बोल्ड हो गया है दोस्तों। यस दोस्तों, तो आप लोग को समझ में आ गया कि बी क्या Bold text, text को बोल्ड करना हो तो कैसे यूज करते हैं और वो क्या काम करता है। चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। अभी यहाँ पे क्या strong, strong पे वही काम करता है दोस्तों, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में ही बताया था, जब मैं ये टैक्स सिखा रहा था, एलिमेंट सिखा रहा था, तभी मैंने बता दिया था कि बोल्ड क्या होता है, strong क्या होता है। चलो फिर भी हम लोग एक बार देख लेते हैं। तो हम लोग ने यहाँ पे बोल्ड देख लिया, अभी हम लोग strong देख लेते हैं दोस्तों। तो चलिए मैं यहाँ पे कोई भी एक वर्ड को ले लेता हूँ, मान लीजिए अमेट को ले लेता हूँ, मैं इसको कॉपी करता हूँ and then cut and the paste and the save and go to the check. तो चलिए दोस्तों हम लोग देख लेते हैं। अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने जब बोल्ड किया था दोस्तों तो डॉलर हमारा जो था, जो हमारा डॉलर था, आप लोग देख सकते हो जो हमारा डॉलर था वो बोल्ड हो गया था, एंड then अमेट है हमारा वो strong, मतलब कि जो बोल्ट है वो strong की तरह ही काम करता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है, इटैलिक। तो अभी चलिए हम लोग दोस्तों अभी यहाँ पे कोई भी चीज़ ले लेते हैं, इसको ही ले लेते हैं हम लोग। जस्ट मैं यहाँ पे करता हूँ दोस्तों और इसको यहाँ पे मैं copy and then cut and यहाँ पे this paste. तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे पेस्ट कर लिया और सेव भी कर लिया। आप लोग चल के दिखा देता हूँ आप लोगों को। आप लोग देख सकते हो दोस्तों जो मैंने जब आई किया तो ये हमारा इटैलिक बन गया दोस्तों। हर देखिए हर टैक्स से ये टैक्स हमारा अलग है। तो आप लोग को समझ में आ गया कि आई को कैसे यूज करते हैं और क्या यूज, क्यों यूज करते हैं। चलिए अभी नेक्स्ट देख लेते हैं एम। ये ये जो होता है हमारा एम एम्पेसेट साइज टैक्स, ये क्या काम करता है, अब इसको हम लोग देख लेते हैं। चलिए तो चलिए हम लोग इलिट, इलिट को ले लेते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ इसको, सेव, और फिर चल के देखते हैं हम लोग। तो जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये भी एक इटालियन की तरह, जैसे कि टेक्स्ट को सिर्फ एक स्टाइल देने के लिए काम आता है दोस्तों। तो चाहे हम लोग आई यूज कर सकते हैं, चाहे ई एम यूज कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। अभी नेक्स्ट क्या है हमारा, mark. अब देखते हैं दोस्तों mark क्या काम करता है। mark का मतलब आपको नाम से पता चल जाता होगा कि mark क्या काम करता है। तो चलिए दोस्तों लोग mark को देख लेते हैं क्या करता है वो। वाई बेटा, ये चलिए दोस्तों मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एंड then यहाँ लाके पेस्ट कर देता हूँ। सेव करते हैं और फिर चलते हैं, देखते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि जब मैंने mark लगाया तो वो हमारा वो एक क्या हो गया, हाईलाइट हो गया। देख सकते हो आप लोग यहाँ पे mark क्या काम करता है, text को हाईलाइट करता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं, स्मॉलर, स्मॉल देख लेते हैं। इस क्या करता है स्मॉल, स्मॉल क्या करता है, text को स्मॉलर कर देता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग एक किसी को भी एक ले लेते हैं। यहाँ पे मैं और मैं यहाँ से इसको कॉपी करता हूँ, cut and just paste and save. चलिए दोस्तों हम लोग देख लेते हैं स्मॉलर क्या काम करता है। तो जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि स्मॉलर हमारा क्या काम किया, text को एकदम स्मॉल कर दिया, बहुत ही छोटा कर दिया। तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट फॉर्मेटिंग देख लेते हैं क्या है हमारा। नेक्स्ट है हमारा डेल, डेल है दोस्तों। तो हम लोग इसके अंदर डेल के अंदर क्या होता है, डेल के अंदर ना Deleted text. अब मान लीजिए पैराग्राफ्स के अंदर आप लोग को कोई वर्ड डिलीट करना है तो फिर उसके लिए क्या करेंगे हम लोग। तो चलिए दोस्तों हम लोग मान लीजिए हम लोग इसको डिलीट कर देते हैं इस text को। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे डेल एंड देखिए दोस्तों मैं जैसे ना डेल लिख रहा हूँ या कोई भी चीज़ लिखता हूँ और उसके बाद फिर मैं एंटर करता हूँ तो ये मेरा जितने भी टैग है वो ऑटोमेटिक क्लोज हो जाते हैं, मतलब कि सारा सही तरह से वर्क करता है। ये क्यों करता है, क्योंकि मेरा बी एस कोड के अंदर ये ऐसे फीचर्स दिए हुए हैं। तो मैं बोलूँगा कि आप लोग आप लोग बी एस कोड ही यूज करो दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आप लोग जैसा कि देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे डेल जैसे ही लिखा, मतलब text को डिलीट करना है तो वो text के ऊपर एक लाइन मार दिया गया है। तो ये डेल का काम होता है दोस्तों HTML के अंदर। चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट अभी फॉर्मेटिंग देख लेते हैं। ये है हमारा इंसर्ट। अभी ये क्या करता है Inserted text, वो देख लेते हैं दोस्तों। मान लीजिए अभी हमको आपको ये इंसर्ट इनिस text यूज करना है, तो इनिस text क्या करता है अभी आपको बताता हूँ मैं दोस्तों। जैसे आप यहाँ पे एंटर करोगे दोस्तों और इसके अंदर मान लीजिए कोई वर्ड लिखता हूँ, मैं मान लो अपना नाम ranjeet लिखता हूँ नाम अपना, और then save करता हूँ और चल के हम लोग देखते हैं अभी ये क्या काम करता है। आप लोग देख सकते हो दोस्तों जैसे मैंने उसके अंदर कोई भी नाम लिखा तो वो इनिस का मतलब होता है कि वो इसके नीचे अंडरलाइन मार देगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो यार दोस्त, बताने की जरूरत नहीं है मुझे। तो चलिए देखते हैं दोस्तों हम लोग नेक्स्ट फॉर्मेटिंग देख लेते हैं क्या होता है। अब सब text क्या होता है और sub text and super text क्या होता है। अब सब text क्या होता है, जैसे मान लीजिए आप लोगों को कुछ लिखना हो, जैसे कि टू रेस टू टू या two under raise to two, जैसे कि हम लोग कोई भी आ, लिखते हैं ना दोस्तों, अभी मैं आपको एक करके दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे मैं सब यूज कर लेता हूँ और फिर आपको समझ में आएगा एक्चुअली अच्छे से। तो मैंने यहाँ पे सब यूज किया एंड then बेटा इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और सब के अंदर मैं पेस्ट कर देता हूँ दोस्तों, और then save. और फिर चल के हम लोग देखते हैं दोस्तों कि क्या क्या चेंजेस क्या आया है इसके अंदर।
तो हमारा कहाँ गया, हाँ ये देख सकते हो। जब मैंने यहाँ पे सब यूज किया दोस्तों, तो ये एक, जब भी मान लीजिए कि हमको टू के नीचे, टू के नीचे टू लगाना हो तो आप लोग यहाँ पे टू लिखकर उसके नीचे टू लगा सकते हो। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, आप यहाँ पे क्या यूज करोगे, सब यूज करोगे। और मान लीजिए आप लोग को टू के ऊपर टू लगाना हो, जैसे रेस टू देना हो, raise to three, raise to two देना हो, तो उसके लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, उसके लिए हम लोग यूज करेंगे दोस्तों Superscript text. तो चलिए दोस्तों हम लोग ये अब सुपर यूज करके देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे Superscript यूज करता हूँ, उसको मैंने कॉपी किया और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और फिर सेव। तो चलिए दोस्तों हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे अभी। तो जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो सब टेक्स्ट था वो नीचे आया, जो हमारा सुपर टेक्स्ट है वो ऊपर आया दोस्तों। तो जैसे कि आप लोगों ने दोस्तों देख लिया है कि पैराग्राफ्स के अंदर ये फॉर्मेटिंग टेक्स्ट कैसे यूज करते हैं, मैंने सारे फॉर्मेटिंग टेक्स्ट आप लोग को यूज करके बताया और कैसे यूज होता है सारी चीजें बताई है। तो चलिए दोस्तों आप लोग को मुझे उम्मीद होगा कि आप लोग को ये अच्छे से समझ में आई होगी दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे सारी Formatting Elements बता दिए, इतने ही सिर्फ Formatting Elements है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ, और मैं इस सीरीज को पूरा कंटिन्यू करूंगा दोस्तों। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे इस सीरीज को बुक mark नहीं किया होगा तो जाइए मेरे प्ले लिस्ट को आप बुक mark कर लीजिए दोस्तों, इसमें मैंने सारी चीज़ें सिखाई हुई है, आप लोग जाके देख सकते हो। मैंने यहाँ पे सारे वीडियोस बनाए हुए हैं, और अगर आप इस चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।